नमस्कार, आज हम nutri soya chunks बनाएंगे। जब कोई सब्जी ना मिले बनाने के लिए तो फटाफट इसको बनाइए। यहाँ पर एक कप सोया चंक्स लिए हैं, दो मीडियम प्याज बारीक कटे हुए या ग्रेट करे हुए, दो से तीन मीडियम टमाटर कद्दूकस किए हुए, एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस किया हुआ, हरा धनिया, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, जीरा आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया है, नमक एक चम्मच या स्वाद के अनुसार, गरम मसाला आधी छोटी चम्मच लिया है, धनिया पाउडर आधी छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच या स्वाद अनुसार ले सकते हैं। सबसे पहले हम सोया चंक्स लेंगे, उनको पानी में डालकर साफ कर लेंगे और हिला देंगे ताकि सोया चंक्स अच्छी तरह से साफ हो जाएं। सोया चंक्स साफ हो गए हैं। अब हम इनको छान लेंगे। छानने के बाद हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में दो कप पानी डाल देंगे और इस चंक्स को डालकर उबाल लेंगे और सॉफ्ट होने तक इसे उबाल लेंगे। पाँच से सात मिनट इसको सॉफ्ट होने में लगेंगे। इसको ढक देंगे और बिल्कुल अच्छी तरह से इसको सॉफ्ट होने तक उबाल लेंगे। अब हमने इसको हिलाकर देखते हैं, चेक किया तो जो सोया चंक्स है वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसे पानी से निकाल लेंगे, छान लेंगे। सोया चंक्स को हम एक साइड रख देंगे। एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो जाएगा तो हम आंच को धीमी करके उसमें जीरा डाल देंगे। जीरा चटकने देंगे और उसके बाद हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। इसके बाद अदरक डाल देंगे और तीनों मसालों को हम धीमी आंच पर हल्का ब्राउन होने और खुशबू आने तक इनको भूनेंगे। मसाले भुन गए हैं। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज डालकर इसको पिंक होने तक तीन से पाँच मिनट तक पकाएंगे। प्याज जो है हल्का पिंक हो गया है। अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे, मिर्ची डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर तीखा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से हिला देंगे। दो से तीन मिनट तक मसाले को पकाएंगे जब तक ये पकेगा नहीं अच्छी तरह से। मसाला भी भुनने लगा है, तेल भी छोड़ने लगा है। अब हम इसमें धनिया पाउडर, गरम मसाला।
डालकर इनको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। सभी मसाले अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गए हैं। अब हम इसको दो से तीन मिनट तक इसको पकाएंगे ताकि प्याज और अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। प्याज मसाला जो है भुन गया था, उसके बाद हमने इसमें टमाटर डाल दिया है। टमाटर डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इस मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक तेल मसाले से अलग ना हो जाए। इसको ढककर पकाएंगे ताकि मसाला जो है अच्छी तरह से भुन जाए और टमाटर भी मैश हो जाए और पक जाए। इसको हम हिला देंगे। मसाले ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, इसका मतलब हमारा जो मसाला है अच्छी तरह से भुन गया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी धनिया की पत्तियां। मसाले में धनिया की पत्तियां डालने से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। कुछ सेकंड्स के लिए हम इसको भून लेंगे। अब हम इसमें बॉईल की हुई सोया चंक्स डाल लेंगे, लेकिन डालने से पहले हम उसमें से पानी को निकाल देंगे, निचोड़ लेंगे। उसके बाद हम मसाले में सोया चंक्स डाल देंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और फटाफट जल्दी भी बन जाती है और सबको बड़ी पसंद आती है। सोया चंक्स डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि जितना भी मसाला है वो अच्छी तरह से चंक्स पर कोट हो जाए। अब हम इसको दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे ताकि जो मसाला है सोयाबीन के अंदर तक अच्छी तरह चले जाए और अपना फ्लेवर छोड़ दे। अब हमने इसमें धनिया की पत्तियां डाल दी हैं और इसको हिला देंगे। अब थोड़ा सा पानी डाल देंगे। हमने वही पानी यूज़ किया है जिसमें हमने सोया चंक्स उबाले थे, हमने वही पानी इसमें डाला है। पानी डालकर इसको अच्छी तरह से हिला देंगे। ग्रेवी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसको ढककर चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे ताकि सोया चंक्स में अच्छी तरह से फ्लेवर अच्छी तरह से चला जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी रहने देंगे क्योंकि न्यूट्री तो ठंडी होने के बाद पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है। चलिए सर्व करते हैं। इसे ब्रेड के साथ खाइए, परांठे के साथ खाइए और धनिए से हम इसको गार्निश कर देंगे। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मज़ा लीजिए, रेसिपी बनाइए, अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद। घंटी का बटन दबा दीजिए कि ताकि वीडियो की नई नोटिफिकेशन आपको मिल सके।